जय श्री कृष्ण। हृदय रोग बढ़ती हुई आधुनिक जीवन शैली का ये एक मनुष्य को भेंट है। एक जमाना था, हार्ट अटैक से मरने वाले कभी सुने नहीं जाते थे और सुने जाते थे तो कभी दूर से बड़े धन्ना सेठ माने जाते थे कि उनको हार्ट अटैक आया है और वो मरे हैं, क्योंकि उस समय ये एक धनिक बीमारी मानी जाती थी। आज में ऐसा कुछ भी नहीं है, लाइफस्टाइल सबकी बदल गई है। आज सबके पास में खाने का पर्याप्त भोजन है, किलो कैलोरी अधिक मिल रही है। आप देखेंगे जितने भी बिस्किट्स, कुरकुरे या इस प्रकार के जो भोजन आ रहे हैं उसमें पाम ऑयल है, सभी प्रोडक्ट में पाम ऑयल है जो हृदय के लिए नुकसानदायक है। ठीक ऐसे ही भोजन, कार्बोहाइड्रेट की मात्रा अत्यधिक लेना और उसमें साथ में संलग्न वसा की मात्राओं का अधिक लेना, जिसके कारण हृदय रोग बढ़ा है। और साथ में आरामदायक जीवन जो मशीनों से काम बढ़ गया है, महिलाओं में वॉशिंग मशीन आ गई है, घरेलू काम के लिए नौकर रखे लिए जाते हैं, उन लोगों में सबसे ज़्यादा है तकलीफ़ है। शारीरिक व्यायाम कम हो चुका है। जब आपके शरीर में एनर्जी लेवल लेने का एक प्रमाण है, पैमाना है 2200 किलो कैलोरी, आप उसकी जगह 3500 किलो कैलोरी ले रहे हैं, खर्च आप वापस उतना नहीं कर पाते हैं, तो स्टोरेज होगा ही होगा। अब वो स्टॉक आपके पहले नाभि के आसपास में फैट के रूप, चर्बी के रूप में पेट बाहर निकल आएगा। वो तो दृश्यगत है। हृदय में, लीवर में, जहाँ पे अदृश्य है, आपको दिखाई नहीं देता कि आपके अंदर फैट्स कितना जमा है। वो फैट्स आगे रक्त वाहन नलिकाओं में भी जम जाता है, तब हृदय में रक्त प्रवाह आने जाने में दुविधाएं होती है। उस अवस्था में हृदय रोग हो जाता है और रक्त संचारण में बाधा आना, बाएं भाग के हाथ कंधे में दर्द होना पाया जाता है, जिसके कारण ये बीमारी अब आम सामान्य वर्ग में बच्चों में भी पाई जाती है, बड़ों में भी पाई जाती है, जिसकी वजह है लाइफस्टाइल।
आप लाइफस्टाइल बदलिए, जब तक आप लाइफस्टाइल नहीं बदलेंगे तब तक आप नियंत्रण नहीं पा सकते हैं। नियंत्रण पाने का एक ही तरीका है, आप जहाँ तक होवे जितनी किलो कैलोरी आप अपने शरीर में ग्रहण करते हैं उसको वापस खर्च कीजिए, स्टोरेज मत होने दीजिए।